प्रीदर्शकों मम्ता कीचन रेस्पी में आप सब्री का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आलू गोवी टमाटर की सब्जी बनाना बताएंगे। तो समागरी में हमने ये फूल गोवी ले लिया है। इस तरीके छोटा फूल गोवी लिये हैं। दो कच्चे आलू ले लिये हैं। चार छोटे टमाटर ले लिये हैं। दो मीडियम साइज प्याज ले लिये हैं। साथ आज के लिए लेस्न डालेंगे। मसालों में आधा चमज जीरा है। ये खड़ी हल्दी है। थोड़ा जबीत्री है। ने लिये हैं। तो और भी मिर्श डाल सकते हैं, कसूरी मेथी डालेंगे, एक चुथाई चमच, एक चमच का समीरी मिर्श डालेंगे, ये एक तीखी नहीं होती, इससे सबजी का कलर बहुत बढ़िया आता है, तो सबजियों को हम काट कर तयार कर लेते हैं, और मसाले भी पीस कर तयार कर लें लेसुन की कलिया को भी कूट लिया है कास्मेरी मिर्श निकाल लिये हैं कसूरी मेथी भी निकाल लिये हैं आलू कछिल का उतार के हमने छोटे पीश में काट कर अच्छी तरीके धूल लिये हैं टमाटर भी महिन काट लिये हैं तो सभी समागरी रेडी है तो आईए सबजी बन देते हैं आलू डाल देंगे अब इन दोनों को हम फ्राई कर लेते हैं डैस को फ्लेम मेडियम रखेंगे मेडियम प्लेम में इसे सुनेरा कलर तक प्राई करेंगे आलू गोवी बड़िया तरीके से फ्राई हो गया है यह देखिए सुनेरा कलर हो गया है तो गैस को फ्लेम हम लो कर देते हैं और इसे हम निकाल लेते हैं यह देखिए गोवी और आलू हमने निकाल लिया है कड़ाई में तेल काफी सारा है तो हमें तेल डालने जरूरत नहीं है आधा छोटा चमज जीरा डालेंगे एक चोथाई चमज में थिक दाने डालेंगे अब इन दोनों को चटकने देते हैं गैस को फ्लेम मीरियम कर देंगे तेज पत्ता डाल देते हैं कटी भी प्याज डाल देते हैं प्याज को हम थोरा रोट कर लेते हैं अब द्रक लेस्टून हरा मिर्च बाद में डालेंगे प्याज सुनेरा कलर हो गए है यह रेखे अब हम अधरक लेस्टून हरा मिर्च डाल देते हैं मिर्च को हमने लंबे पीच में काट लिया है आप महीं भी पीच पकते हैं या छोटे पीच में काट ककते हैं अब इसे भी हम फ्लागों लेते हैं अब दरख लेस्टून का कच्चापन खतम हो गया है अब हम कास मेरी मिर्च डालेंगे इसे भी थोड़ा भून लेते हैं अब हम पीचा हुआ मसाला डाल देते हैं मसालों को अच्छी तरीके भून लेते हैं मसाले हमें इतना भूनना है कि जब तक मसालों में से कुच भून आने लगे और मसाला तेव न थोनने लगे तब तक हमें मसाला भूनना है मसाले अच्छी तरीके भून गाए हैं बहुत बढ़िया कुच हुआ रही है इसलिए कि हमने खड़ मसालों का प्रयोग किया है मसाला तेल भी छोड़ने लगा है अब हम कटा हुए टमाटर दाव देते हैं स्वादम साम नमक दालेंगे अच्छी तरीके मिला देते हैं अब हम दो मिनिट के लिए ठाकन लगा देते हैं ताकि टमाटर अच्छी तरीके पतके तयाब हो जाए 2 मिनिट हो चुका ठाकन अड़ आएंगे शेक करते हमें टमाटर हम तमाता रखी तरीके पाग गया है यह देखें तो कल्चुन की साहतर से इस तरीके हम नैस कर देते हैं अब हम पानी डाल देते हैं पानी आप अपने हिसाब से डालिए जैसे रसेदार सब्जी पसंद करते हैं तो पानी ज्यादा डालिए और सब्जी गाड़ी पसंद करते हैं तो कम डालिए गैस का फ्लेम हाई कर देते हैं ताकि जल्दी उबाल आ जाए ग्रेवी में से हुआ लाने लगा है थ्राई किया हुआ आलू वो भी डाल देते हैं कसूरी मेठी डालेंगे अच्छी तरीके मिला देते हैं अब हम पांच मिनट लिए धक्कन लगा देते हैं गैस के फिले मेरियम रखेंगे ताकि सब्जी अच्छी तरीके पक्के तयार हो जाएं पांच मिनट हो चुका है धक्कन हटाएंगे सब्जी हम चेक करते हैं आलू अच्छी तरीके पक्के तयार हो गया है यह देखिए गैस के फिलेम बंद कर देते हैं आई अब जरू करते हैं अब हम हरा धनिया डाल देते हैं यह देखिए आलू गोभी टमाटर की सब्जी बनके तयार हो गई है अब हम चावल निकाल लेते हैं हम चावल और गोभी आलू टमाटर की सब्जी के साथ खाएंगे आप पूरी पराथा चावल रोटी के साथ खाएए जिसके साथ आप खाना पसंद करते हैं गोभी के साथ खा थाइक्ट, कि करते हिए-जेशन आप उह पसब्जाथा टमाटर की सब्जाचा थेखेए यह के तो जह पिक आता हुआए –ज़कि की से एगल … किस्ञाळ के ड़न लीः दून तूमाटर की mêmes में झावल आप की तो लुदादर्त साथ 주고 च्चरा की तो तो अ तो आज की गोभी आलू टमाटर की सबजी की रेस्पी आप लोगों को पसंद आई हो तो लाइक कीजिए सेर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर इस तरीके आलू गोभी टमाटर की सबजी बनाएंगे तो बच्चे से बूढ़े तक बहुत ही पसंद करेंगे तो आज की रेस्पी शुरू से आखरी तक देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद आप इस सब्सक्राइब को पूरी पराथा चावल रोटी के साथ खाईए जिसके साथ आप खाना पसंद करते हों उसके साथ खाईए तो मिलते हैं कोई नई वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई बाईए झाईए जो लोगों के लिए के लिए कोई आप